बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, hello guys, welcome to legal YouTuber channel. दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो के अंदर दो बहुत बड़े अपडेट्स आप लोग के साथ शेयर करूंगा। सबसे पहली अपडेट है दोस्तों वीज़ा प्रोसेसिंग को लेकर और सेकंड अपडेट है एक्सप्रेस एंट्री ड्रॉ को लेकर। दोस्तों आने वाले दिनों के अंदर क्या एक्सप्रेस एंट्री ड्रॉ कंडक्ट किया जा सकता है या फिर नहीं, और अगर किया जा सकता है तो कब तक एक्सप्रेस एंट्री के ड्रॉज कंडक्ट हो सकते हैं, उसकी भी बात करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं इस वीडियो को शुरू। मेरा नाम है राज़िक और आप देख रहे हैं लीगल यूट्यूबर चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों बता दूं कि जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये अपनी नीचे रेड बटन होगा, उसको दबा दो, बटन को दबाना बिल्कुल मत भूलना, ताकि आपको मेरा हर नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिले। फ्रेंड्स आप सब जानते हो कि रशिया और यूक्रेन में एक वॉर चल रही है, जिसकी वजह से Canada ने न्यू स्टेटमेंट पब्लिश किया है और ये स्टेटमेंट यूक्रेन के लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी न्यूज़ है, लेकिन हमारे लिए ये काफ़ी ज़्यादा बैड न्यूज़ है। लेकिन दोस्तों एक कंट्री को दूसरी कंट्री की हेल्प करनी ही चाहिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। फ्रेंड्स रिसेंटली ऐसे ही अगवान क्राइसिस आए थे, जिसकी वजह से Canada की जो प्रोसेसिंग थी उस पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हुआ था, क्योंकि दोस्तों उस वक्त Canada जो है वो अगवान रिफ्यूजीज़ को फर्स्ट प्रायोरिटी दे रहा था और बाकी कंट्रीज़ की जो प्रोसेसिंग थी उसे बहुत ज़्यादा स्लो कर दिया गया था। और जब भी लोग Canada हाई कमीशन को ईमेल किया करते थे अपने केस के रिलेटेड, तो उनका सिर्फ एक ही रिप्लाई सामने से देखने को मिलता था, जिसमें उन्होंने अगवान रिफ्यूजीज़ का रीज़न लिखा होता था और अगवान क्राइसिस के बारे में एक्सप्लेन किया गया होता था, जिसकी वजह से उनकी प्रोसेसिंग स्लो हो चुकी थी। क्योंकि दोस्तों उस वक्त जो है वो अगवान के हालात जो थे वो बहुत ज़्यादा ख़राब थे, जिसकी वजह से Canada ने काफ़ी ज़्यादा मदद की अगवान रिफ्यूजीज़ की। और अब सेम सिनेरियो दोस्तों वापस आ गया है, यही चीज़ यूक्रेन क्राइसिस पर होने जा रही है, क्योंकि दोस्तों रिसेंटली Canada I R C C की तरफ से एक स्टेटमेंट रिलीज किया गया है कि Canada I R C C को चाहिए कि वो जल्द से जल्द जो है वो यूक्रेन सिटीजन्स की फाइल्स को प्रोसेस करें। जिन्होंने भी यूक्रेन से पी आर के लिए अप्लाई किया है या फिर स्टूडेंट वीज़ा के लिए अप्लाई किया है या फिर किसी भी किस्म का वीज़ा अप्लाई किया है, चाहे विजिटर वीज़ा है चाहे बिजनेस वीज़ा है, उनकी फाइल्स को Canada I R C C जल्द से जल्द प्रोसेस करे, ताकि वो और उनकी जो फैमिली है वो Canada के अंदर आकर अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट कर सके, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है दोस्तों, क्योंकि इस वक्त यूक्रेन के हालात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों ये चीज़ अब बाकी कंट्रीज़ की जो प्रोसेसिंग टाइम है उसको इफ़ेक्ट करेगी और ये हंड्रेड परसेंट है दोस्तों। जैसे कि अगवान क्राइसिस के अंदर भी बाकी कंट्रीज़ को ही इसका सामना करने को मिला था, उनकी प्रोसेसिंग टाइम को स्लो कर दिया गया था, और अभी भी ये ऐसे ही होने जा रहा है कि यूक्रेन क्राइसिस की वजह से फिर से बाकी कंट्रीज की प्रोसेसिंग टाइम इफेक्ट होगी। जहां आप Canada को बैकलॉग क्लियर करने में छह माह लगने थे, वहां नौ माह लग सकते हैं, जो कि काफ़ी बैड न्यूज़ है हमारे लिए, लेकिन दोस्तों उनके लिए ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। इस टाइम के ऊपर उनको Canada की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। अगर Canada उनकी हेल्प करेगा तो वो एक न्यू लाइफ स्टार्ट कर पाएंगे Canada में आके। अब बात करते हैं दोस्तों सेकंड अपडेट की, जो कि इमिग्रेशन मिनिस्टर की तरफ से है। दोस्तों रिसेंटली इंटरव्यू के दौरान इमिग्रेशन मिनिस्टर से Canada एक्सप्रेस एंट्री को लेकर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए, जिसमें से एक सवाल था कि एक्सप्रेस एंट्री के ड्रॉ कब तक कंडक्ट किए जा सकते हैं। इस सवाल पर इमिग्रेशन मिनिस्टर का कहना था कि मैं पहले भी इसका जवाब दे चुका हूं कि बहुत जल्द एक्सप्रेस एंट्री के ड्रॉज जो हैं वो निकाले जाएंगे, क्योंकि एक्सप्रेस एंट्री बहुत बड़ा प्रोग्राम है Canada का, जो कि बाकी किसी भी कंट्री में मौजूद नहीं है, और Canada की इकोनॉमी को बूस्ट करने में सबसे बड़ा हाथ है एक्सप्रेस एंट्री प्रोग्राम का। तो बहुत जल्द दोबारा से एक्सप्रेस एंट्री के ड्रॉज कंडक्ट होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों उनकी बातों से ये देखकर लगता है कि आने वाले दिनों में बिल्कुल एक्सप्रेस एंट्री के जो ड्रॉज हैं वो बड़े नंबर्स पे निकाले जाएंगे, लेकिन जिन्होंने भी रिसेंटली अप्लाई किया है उनको मजीद इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि जाहिर है जैसे जैसे लोग अप्लाई कर रहे हैं ऐसे ऐसे एक्सप्रेस एंट्री का भी जो बैकलॉग है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रहा है। तो जब भी एक्सप्रेस एंट्री के ड्रॉज कंडक्ट किए जाएंगे तो पहले उनको प्रायोरिटी दी जाएगी, उसके बाद ही वो न्यू फाइल्स की तरफ आएंगे। तो अभी जो लोग भी अप्लाई कर रहे हैं एक्सप्रेस एंट्री में उनको काफ़ी इंतज़ार करना पड़ सकता है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर प्लीज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को जरूर Subscribe कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।